जय हिंद साथियों, मैं Ex Serviceman Sudhir आपका अपने यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूं। Delhi police head constable A W T P O के लिए जो हमारी टोटल पोस्ट थी 857, जो टोटल फॉर्म अप्लाई हुए थे five lakh sixty one thousand two hundred seven. Present candidate रहे हैं वह अप्रॉक्स सेवेंटी परसेंट कैंडिडेट रहे हैं। कंपटीशन की बात करें पर कैंडिडेट तो फोर फाइव एट कैंडिडेट पर सीट पर फाइनल सिलेक्शन के लिए कंपटीशन में आते हैं। फिजिकल के लिए शॉर्ट लिस्टेड होने वाले कैंडिडेट वन सेवन वन फोर जीरो हैं। अगर फिजिकल के लिए कंपटीशन की बात करें तो ट्वेंटी टू कैंडिडेट एक सीट पर फिजिकल के लिए कंपटीशन है। इस तरह से देखा जाए तो फिजिकल के लिए काफ़ी कम कंपटीशन है ए डब्ल्यू ओ टी पी ओ में। आइए जानते हैं अलग अलग category wise हमारी Expected Cutoff क्या रह सकती है। सबसे पहले बात करें हम एग्जाम लेवल की, तो हमारा जीए और general science moderate to hard पूछा गया है। मैथ, रीजनिंग और कंप्यूटर इजी टू मॉडरेट इसमें आया है। टोटल छः शिफ्टों में यह एग्जाम हुआ है, तो नॉर्मलाइजेशन भी अपना इफेक्ट जरूर करेगा। बात करें category wise vacancy की, head constable A W T P O के लिए मेल और फीमेल अलग अलग category wise vacancy दी गई हैं और इनकी कट ऑफ भी अलग अलग ही लगेगी। जिसमें कि मेल कैंडिडेट की बात करें, जनरल कैटेगरी से जो कैंडिडेट फिजिकल के लिए शॉर्ट लिस्टेड होंगे three four two zero, E W S के लिए नाइन टू जीरो, ओ बी सी के लिए two zero four zero, S C के लिए one seven two zero, S T के लिए वन जीरो एट जीरो। जो हमारी Expected Cutoff रहने वाली है वह जनरल के लिए सेवन जीरो, ई डब्ल्यू एस के लिए सिक्सटी फाइव, ओ बी सी के लिए सिक्सटी एट, एस सी के लिए सिक्सटी थ्री और एस टी के लिए सिक्सटी। आप सभी को पता ही होगा कि फिजिकल के लिए ट्वेंटी टाइम्स कैंडिडेट को शॉर्ट लिस्टेड किया जाना है और पर सीट पर फिजिकल के लिए जो कंपटीशन निकल के आ रहा है ट्वेंटी टू है। इस एग्जाम में नेगेटिव मार्किंग भी नहीं थी, इसलिए इतनी कट ऑफ जाने के पूरे पूरे चांस होंगे। Ex Serviceman और डिपार्टमेंटल कैंडिडेट के लिए जो कट ऑफ रह सकती है वह जनरल Ex Serviceman के लिए फिफ्टी फाइव, ई डब्ल्यू एस के लिए फिफ्टी, ओ बी सी के लिए फिफ्टी फोर, एस सी के लिए फोर्टी सिक्स और एस टी के लिए फोर्टी फाइव। डिपार्टमेंटल कैंडिडेट का आइडिया थोड़ा सा कम लग पा रहा है क्योंकि कितने डिपार्टमेंटल कैंडिडेट ने फॉर्म फिल किया है इसका आइडिया मुझे भी नहीं है। फिर भी हम डिपार्टमेंटल कैंडिडेट की Expected Cutoff को Exserviceman category के आसपास ही मान के चल सकते हैं। बात करें फीमेल कैंडिडेट की, जनरल से सिक्सटी एट, ओ ई डब्ल्यू एस से सिक्सटी थ्री, ओ बी सी से सिक्सटी सिक्स, एस सी से सिक्सटी वन, एस टी से सिक्स जीरो और जो डिपार्टमेंटल कैंडिडेट फीमेल होंगी उनकी जनरल से फिफ्टी फाइव, ई डब्ल्यू एस से फिफ्टी, ओ बी सी से फिफ्टी टू, एस सी से फोर्टी एट, एस टी से फोर्टी सिक्स।
यह एक्सपेक्टेड कट ऑफ मेरा खुद का अनुमान है, थोड़ा बहुत ऊपर नीचे होने के भी चांस रहेंगे क्योंकि एग्जैक्ट एक्सपेक्टेड कट ऑफ कोई नहीं बता सकता है। हमें अपने अनुभव से सिर्फ आइडिया ही लगाना होता है। अब बात करते हैं साथियों Delhi police head constable A W T P O में final cut off for selection के लिए। में जो ट्रेड टेस्ट और टाइपिंग है वह क्वालिफाइंग नेचर का है, यानी कि इनके कोई भी मार्क्स नहीं है। जो आपकी फाइनल मेरिट लगनी है रिटन एग्जाम के ऊपर ही लगनी है। लेकिन इसमें साथियों एनसीसी होल्डर और जो हमारे ग्रेजुएट डिप्लोमा वाले हैं उनको भी अलग से वेटेज दिया गया है, तो इन जिनके पास ये सर्टिफिकेट रहेगा उनको भी फ़ायदा रहेगा। फाइनल सिलेक्शन के लिए मेरा जो अनुमान है, जो फिजिकल के लिए कट ऑफ आएगी उससे मिनिमम 12 मार्क्स प्लस होने चाहिए। लगभग 12 मार्क्स तक फाइनल कट ऑफ बढ़ने की पूरी पूरी संभावना रहेगी। इसलिए आप ए डब्ल्यू टी पी ओ के साथ साथ अपने अदर एग्जाम की भी प्रिपरेशन लगातार करते रहें। मिलते हैं साथियों नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद। जय हिंद।